शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। शहर में व्यापारिक क्षेत्र मस्का सात इतवारी के चुना ओली में तड़के सुबह जंगलियाजी धोंडबाजी इंटरप्राइजेस और राहुल इंटरप्राइजेस के एक गोदाम में शॉर्ट सर्किट से आग लगी। आग बुझाने के लिए विभिन्न फायर ब्रिगेड स्टेशनों से गाड़ियां मंगवाई गई। दोपहर तक 46 गाड़ियां आग बुझाने पहुंची थी। इस आग में लगभग 70 से 80 लाख रुपयों का माल का नुकसान हुआ है, ऐसा अनुमान लगाया गया। प्राप्त जानकारी के अनुसार मस्का सात इतवारी चुना ओली नाचनकर नामक व्यापारी की जंगलाजी धोंडबाजी इंटरप्राइजेस और राहुल इंटरप्राइजेस के नाम से ट्रेडर्स है और वहीं पर उनका गोडाउन भी है। नाचनकर परिवार ट्रेडर्स से प्लास्टिक पाइप, नायलॉन रस्सी, धागा, नारियल रस्सी का कारोबार करते हैं। तड़के सुबह शॉर्ट सर्किट से तीन मंजिला गोदाम में आग लग गई। आग धीरे धीरे पूरी इमारत में फैल गई। आसपास के लोगों ने धुएं की लपटे उठते देख लोग घबरा गए और बाहर निकल आए। परिसर में आग से हड़कंप मच गया। लोग आसपास की इमारत को खाली करने लगे। जिस समय यह आग लगी उस समय लोग गहरी नींद में थे। सभी ने एक दूसरे को फोन पर आग की जानकारी दी तो आसपास की इमारतों से लोग बाहर आ गए। उस समय किसी ने पुलिस व फायर ब्रिगेड को जानकारी दी। फायर ब्रिगेड की गाड़ियां घटनास्थल पर पहुंची, लेकिन एक दो गाड़ी से आग नहीं बुझ पाई। आग ने विकराल रूप धारण कर लिया। गोदाम में जो चीजें थी वो जल्द ही आग पकड़ने वाली थी। इसके चलते आग तेजी से फैलने लगी तो Kalamna, Lakadganj, Ganjipeth, cotton market, civil line, Sakkardara आदि कई जगहों से फायर ब्रिगेड की गाड़ियां बुलाई गई। आठ घंटे होने के बावजूद आग नहीं बुझ पाई है। घटनास्थल पर तहसील थाने के सहायक पुलिस निरीक्षक रामदास पाटिल, मनपा सतरंजीपुरा जोन के सहायक विजय हुमने मौजूद थे।